इस वक्त बिहार की सियासत सुर्खियों में बनी हुई है। दावे किए जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जल्द से जल्द एक बड़ा खेल करते हुए नजर आ सकते हैं। आरजेडी और जेडीयू के बीच इस वक्त जो कोल्ड वॉर चल रहा है वो कहीं ना कहीं समाप्त तो होगा, लेकिन समाप्त इस तरह से हो सकता है कि एनडीए में नीतीश कुमार की वापसी देखने को मिल सकती है। इसके बाद से देखा जाए लगातार सियासी सरगर्मियां राज्य भर में तेज हैं और तमाम तरीके के सवाल उठना शुरू हो चुके हैं। शर्तें ये तक रखी गई हैं कि बीजेपी खेमे ने यहां पर नीतीश कुमार को लेकर फैसला लिया है कि अगर नीतीश कुमार गठबंधन करना चाहेंगे एक बार फिर से तो सीएम पद से उन्हें हटना होगा। और ऐसे में देखा जाए इसी पद को लेकर अब lalu yadav के कैंप ने यहां पर एक बड़ी रणनीति बनाना शुरू कर दिया है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि जहां एक तरफ लालू प्रसाद यादव का ये सपना रहा है कि उनके बेटे सीएम पद पर आए, बीते पिछले साल जो गठबंधन टूटता हुआ नजर आया बीजेपी के साथ जेडीयू का, उसके बाद राजद के साथ वह गठबंधन कर बैठे और इसके बाद देखा गया कि मुख्यमंत्री कौन होगा, तो नीतीश कुमार एक बार फिर से मुख्यमंत्री बने और tejashwiyadav को डिप्टी सीएम बनाया गया। लेकिन जिस तरह से अब कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार एक बार फिर से बाजी पलटते हुए नजर आ सकते हैं, तो ऐसे में लालू प्रसाद यादव के कैंप ने अब यहां पर यह शुरुआत कर दी है, ये रणनीति बनाना शुरू कर दिया है कि tejashwiyadav को कैसे भी करके मुख्यमंत्री पद पर लाया जाए। यहां पर एक छोटा सा सवाल लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी अमन जी से कि आखिरकार वह क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या वाकई में जो आने वाले समय में विधानसभा चुनाव होंगे अब बिहार में, ऐसे में यहाँ पर tejashwiyadav को वह सीएम पद के लिए आगे करेंगे? क्योंकि नीतीश कुमार को लेकर यही कहा जा रहा है कि बिहार में अगर ये गठबंधन टूटता है आरजेडी और जेडीयू का, बीजेपी की तरफ वह जाते हैं तो बीजेपी की तरफ से यही शर्त है कि आपको सीएम पद से हटना ही होगा। ऐसे में नीतीश कुमार का राजनीतिक भविष्य क्या होगा और tejashwiyadav क्या वाकई में मुख्यमंत्री बन पाएंगे या नहीं?
देखिए बिल्कुल, और आरजेडी के प्रदर्शनों की अगर आप देखें तो 75 सीट उन्होंने जीती थी, वहीं चार जो विधायक थे उनके साथ सात और जुड़ गए तो 79 उनका आंकड़ा निकल के आ गया। सबसे बड़ी पार्टी इस समय वही है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो तेजस्वी लगातार पहले भी जब गठबंधन बना था जेडीयू आरजेडी का, तब भी सब सभी लोग यही कह रहे थे कि जो मुख्यमंत्री हैं वो तेजस्वी बनेंगे, लेकिन नीतीश कुमार तो नीतीश कुमार, उन्होंने अपनी जो कुर्सी का मोह है वो त्यागा नहीं और लगातार उस पर बने रहे। और अब जबकि ऐसा लग रहा है कि दोनों का गठबंधन टूट गया है लगभग, तो कंडीशन यही बन रही है कि क्या एक बार फिर से जो बिहार में कह सकते हैं कि चुनाव होंगे या फिर बीजेपी के साथ सरकार बनाते हुए नजर आएंगे। बीजेपी स्पष्ट कह चुकी है कि अगर हमारे साथ आएंगे तो सीएम नीतीश कुमार नहीं रहेंगे, यानी कि जो सीएम चेहरा है वो बदला जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर चुनाव होते हैं तो जाहिर बात है कि आरजेडी जो है अब तेजस्वी के नाम पर ज़रूर चुनाव लड़ेगी, क्योंकि जिस तरह से उनकी एक्टिविटी आपने देखी होगी, कई अस्पतालों में जाते हैं और वहाँ जाकर चेकिंग करते हैं, इसके अलावा और भी तमाम जगहों पर जाते हैं, तो कहीं ना कहीं उन्होंने अपने काम के जरिए लोगों के बीच में पहुँच बनाने का प्रयास तो किया है, लेकिन क्या उनके नाम पर या क्या उनके चेहरे पर लोग इतना एतबार करेंगे कि उनको जो 122 लगभग या 122 23 का जो जादुई आंकड़ा है बहुमत का उनके पक्ष में आएगा। तो अभी फिलहाल कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहा जा सकता है कि बिहार की जो राजनीति है उसमें जिस तरह की उथल पुथल मची है उसमें एक बार फिर से ये तो लगभग तय हो गया है कि आरजेडी और जेडीयू का जो गठबंधन है वो पूरी तरह ख़त्म होने की कगार पर है, क्योंकि जो केसी त्यागी हैं वो जो है दिल्ली रवाना हो गए। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि वो सम्राट चौधरी जो बीजेपी के अध्यक्ष हैं बिहार के, उनके साथ गए हुए हैं। तो आप ये मानकर चलिए कि कोई बड़ा खेल बिहार में होने वाला है।
वाकई में देखा जाए तो इस वक्त जेडीयू के कार्यकर्ताओं के साथ, नेताओं के साथ बैठक चल रही है नीतीश कुमार की, और ऐसे में दावे यही किए जा रहे हैं कि जल्द से जल्द एक बड़ा खेल बिहार में अब होता हुआ नजर आ सकता है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही, लेकिन देखते हैं कि तेजस्वी यादव क्या वाकई में मुख्यमंत्री बन पाएंगे या नहीं। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।